प्रतिवी पर जीवीत रहने के लिए कई जीव जन्तियों ने अपने आप में कई बदलाव किये हैं। पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सस्क्राइब कर पास ही बने बेल के आइकन को प्रेस कर आल पर क्लिक कर दें। ताकि आने वाली वीडियो की लेटेस्ट अपडेट आपको मिलती रहे। दोस्तो आज की इस वीडियो में हम कुछ ऐसे जीवों के बारे में जानेंगे जो हर परिस्तिती में छिपने में माहिर होते हैं। जिने देख पाना इतना आसान नहीं होता। यह पेड़ पोधे और जमीन पर खुद को बेहत ही खुबसूर्ती से चिपाने में माहिर होते हैं। दोस्तो सबसे पहले बात करते हैं बफ टिफ मोथ की। बफ टिफ मोथ एक मध्यम आकार का पतंगा है जिसकी बनावट किसी लकड़ी के तुकड़े जैसी होती है। जब यह कीट अपनी लाइफ की फाइनल स्टेज में होता है तब यह काफी बड़े और हेवी दिखाई देते हैं। इस स्टेज में इसके रंग बेहद ही खूपसूरती से उभर कर आते हैं। इसकी लंबाई 55-70 mm तक हो जाती है। जब यह जीव आराम करता है तब यह किसी लकड़ी के तूटे हुए हिस्से की तरह दिखाई देता है। यह किट यूरोप, एशिया और साइवेरिया में पाई जाते हैं। यह प्रजाती पत्तियों और नर्म टहनियों को खाकर नस्ट कर देती है। दोस्तों अब बारी है टाउनी फ्रॉग माउट की। आस्ट्रेलिया में पाई जाने वाली यह अगुच चिडिया पेड़ पर अपने आपको बेहत ही खूपसूती से छिपा लेती है। इस चिडिया को देख पाना काफी मुश्किल होता है। क्योंकि इसका रंग रूप पेड़ की टहनियों से इतना ज़्यादा मिलता है कि यह चिडिया भी पेड़ की टहनी का ही हिस्सा लगती है। कई बार इस चिडिया को लोग उल्लू भी समझ लेते हैं क्योंकि यह दिन के हुजाले में सोती हुई दिखाई देती है। इसका सिर इसके शरीर के मुकाबले काफी बड़ा होता है। यह चिडिया जंगलों और नदियों के आसपास पाई जाती है। दोस्तों अब बारी आती है बेहद ही खुबसूरत दिखने वाले लीफ, टेल, गोगो की। सुखे हुए पत्ते के समान दिखने वाले इस जीव को देखकर ही लगता है कि इसका नाम इसकी चोड़ी सुखी पत्ते जैसी दिखने वाली पूच के कारण रखा गया है। इसका शरीर पेड़ की छाल वा पत्ते जैसे दिखाई देता है। यह जीव उष्ण कटी बंधिये वनों में पाय जाते हैं। अब तक इस जीव की आठ अलग-अलग प्रजातियों को हो जा जा चुका है। लेकिन वनों की कठाई की वज़े से इनका ठीकाना सीमीत होता जा रहा है। इन पर की गई रिसर्च से पता चलता है कि यह जीव एक विशेश पातावरण में ही रह सकता है। इस जीव को संजरक्षित प्रजाती की टॉप 10 लिस्ट में रखा गया है। क्योंकि इस जीव को अवेद रूप से पकड़ा जाता है और पालतु जानवरों के अं रंग और शरीर का विकास किया है। यह कीट भारत, श्रीलंका और साउथ इस्ट एशिया में अक्सर आम के पत्तों पर पाया जाता है। यह पेले एक फिर लार्वा स्टेज में आते हैं और फिर तितली में बदल जाते हैं। मादा केटर पिलर गहरे हरे रंकी होती है और न दोस्तों है ना यह सभी कमाल के जीव? आपको इन में से कौन सा जीव ज्यादा कमाल का लगा? हमें कमेंड करकर जरूर बताइए। और एसी ही इंट्रेस्टिंग वीडियो देखने के लिए चेनल को सस्क्राइब कर बेल के आइकन को भी ट्रेस कर आल पर क्लिक कर दें। ता